परिवारिक कलह में पत्नी की ली जान भतीजा भावी मरना संड घटना के बाद खुद रेल से कटा सागर में बीती राथ मोती नगर थाना अंतरगत पगारा रोड पर एक परिवार में मौत का तांडव खेला गया परिवार विवाद के चलते सेल्समेन संजु साहू ने अपनी पत्नी रश्मी साहू की बके से वार करके हत्या कर दी और अपने भतीजे सचिन और भावी किरन को गंभी रूप से घायल कर दिया जिनकी हालत मरना संस्तिती में पहुँच गई है घटना के बाद वो खुद रेल की पत्रियों पर सो गया जहां रेल से कटने पर उसकी भी मौप हो गई घटना रात साड़े बारा से दो बजे के बीच की है मोती नगर ठाने के टी आई सतीश सिंग ने बताया कि आरोपी मृतक हाट पेशेंट था और उसके कोई संतान नहीं और गमी रूप से को लोग आया तो नहीं की तज्रीम पर आया है यहां पर एक महिला जसका नाव के रन है और जूसरा जो उसका बेटा है सचें नहीं पर दो अपक्र आखाया गया जिए और गर नसल की और जांशी वें तो उपर के गमरे में एक महिला जो है वो म्रतवस्थ हमें मिली कि और जांशी को तो यह अपाया गया कि जो एक महिला को पती जो है वो संजय का हुए उसके बारा जो है उसके लोगो को हत्यार के बार किया गया तो इसमें से एक महिला जम्रत हो गई दो कंपील जोटे हैं और फोड़ी जर्वाद उस आरोपी युवप के भी मृत ह जो होने की सुषा मिली जिसकी तजीव में जो रेल्वा ट्रेक के गए तो वह भी वहां पे मारा डगा मिलाता इस प्रकार यह जो है अट्या और आत्मंच्या का मला है यह जो समिट साहुए उनके नगा टेलेशन को यहांटा डाल को शिचांजी यहां पे गंभी रूप से जो लोग आया है कि यहां पे एक महिला जिसका नाम के रण है और दूसरा जो उसका बेटा है सचिन समीरूप से यहां तो प्रकार के तो अस्पताल गावाना की यह जाए तो उपर के कमरे में एक महिला जो है वो म्रतवस्था में मिली थी और जांची को यह पाया गया कि जो एक महिला का पती जो है वो संजेत आ हुए उसके जो है उत तीनों लोगों को हत्यारते बार किया गया तो इसमें से एक महिला जो म्रत हो गए दो वो कंभी जोटे और खोड़ी जर्वाद उसकुस आरूपी युवप के भी म्रत होने की सूसा मिली जिसकी तजीव में जब र प्राग मंचे ती